गुजरात के मुख्यमंत्री स्रीवे विजय रुपानी जी, उपमुख्यमंत्री स्री नीतिन पतेल जी, गुजरात सरकार के मंत्रिगण, साउसद गण, और मेरे पैरे भाई और भेहनों किया यो कच्छी माड़ू हो, सी केड़ो आये, शियारों आने कोरोना बोई में ध्यान रख जा, अज कच्छ अची मुके बेवडी खुशी थे रही आये, बेवडी एटले आये, कि कच्छणों मुझे दिल जे बोरो आये, ब्यो येतरे कि अज कच्छ गुजराज न पाण, देश जी ओड़क में पाण, हकडो तारो जोड़े लाए वेने दो, साथियो, आज गुजराज और देश के महान सपूत, सरदर महल भाई पटेल जी की पुण्यतित्री भी है, मा नर्ब्दा के जल्ब से, गुजराज का काया कल्प करने का सपना देखने वाले, सरदार साब का सपना, तेजी से पुरा हो रहा है, के वड़िया में, उनकी दुनिया की सबसे उंची प्रतिमा, हमें दिन रात, एक जूट होकर, देश के लिए काम करने की प्रेरणा देती है, सरदार साब का स्मनन करते हुए हमें, इसी तरह, देश और गुजरात का गवरव, बढ़ाते ही रहना है, साथियों, आज कच में भी नई उर्जा का संचार हो रहा है, सोचिये, हमारे कच में, दुनिया का सबसे बड़ा हाइब्रीड रिन्योल एनर्जी पार्क, और ये कितना बड़ा है, जितना बड़ा सिंगापुर देश है, बहरीन देश है, लगबर उतने बड़े खेत्र में कच का ये रिन्योबल एनर्जी पार्क होने वाला है, अब आपको अंदाज आता होगा कि ये कितना बिशाल होने वाला है, सत्तर हजार हेक्टर, यानि भारत के बड़े बड़े शहरों से भी बड़ा ये कच्छ का रिन्योबल एनर्जी पार्क, ये जब सुनते हैं, ये शब्द कान में पढ़ते हैं, ये सुनकर कितना अच्छा लगता है, लगता है कर नहीं लगता है कच्छ वालों को, मन कितना गर्व से भर जाता है, साथियों, आज कच्छ ने, न्यू एज टेक्नोलोजी, और न्यू एज एकॉनोमी, दोनों ही दिशा में, बहुत बड़ा कदम उठाया है, खावडा में, रिन्योबल एनर्जी पार्क हो, मांडवी में, डिसेलिनेशन प्लांट हो, और अंजार में, सरहट डेरी के नए, आटोमेटिक प्लांट का स्चलान्यास, तीनों ही, कच्च की विकास यात्रा में, नए आयाम लिखने वाले हैं, और इसका बहुत बड़ा लाब, यहां के मेरे किसान भाईयों बेहनों को, पशू पालग भाईयों बेहनों को, यहां के सामान्य नागरिकों को, और विशेश कर, हमारी माताओं बेहनों को होने वाला हैं, साथियों मैं जब कच के विकास की बात करता हूँ, तो मन में बहुत सारी पुरानी, सारी ज्यादे, सारी तस्विरें, एक साथ आने लगती हैं, एक समय कहा जाता था, कच इतनी दूर है, विकास का नामों निशान नहीं है, कन्डेक्टिविटी नहीं है, बिजली, पानी, सडक, चुनोती का एक प्रकार से दूसरा नाम ही ये था, सरकार में भी ऐसा कहा जाता था, कि अगर किसी को पनिश्मेंट पोस्टिंग देना है, तो कच में भेज दो, और लोग भी कहते हैं, काला पनी की सजा हो गई, आज स्थिती ऐसी है, कि लोग सिफारिस करते हैं, मुझे कुछ समय कच में मोका मिल जाए, काम करेंगा, कुछ लोग तो ये भी कहते थे, कि इस ख्षेत्र में, विकास कभी हो ही नहीं सकता, ऐसे ही हालत में, कच में भुकम की तास्दी भी आई, जो भी बचा खुचा था, भुकम ने, वो भी तभा कर दिया था, लेकिन एक तरफ, माता आशापुरा देवी, और, कोटेश्वर महदेव का अशिरवाद, तो दूसरी तरफ, कच के मेरे खमीर बंत लोगों का होसला, उनकी मेहनत, उनकी इच्छा शक्ति, सिर्फ कुछी वर्षों में, इस इलाके के लोगों ने, वो कर दिखाया, जिसकी कोई कलपना भी नहीं कर सकता था, कच के लोगों ने, निराशा को आशा में बदला, मैं समझता हूँ, यही तो माता आशापुरा देवी के अशिरवाद है, या निराशा का नाम नहीं, आशा ही आशा होती है, भूकंप में, उनके घर, भूकंप ने भले उनके घर गिरा दिये थे, लेकिन, इतना बड़ा भूकंप भी, कच के लोगों के मनोबल को नहीं गिरा पाया था, कच के मेरे भाई बहन, फिर खड़े हुई, और आज देखिए, इस खेत्र को उन्होंने, कहां से कहां पहुचा दिया है, साथियों, आज कच की पहचान बदल गई है, आज, कच की शान, और तेजी से बढ़ रही है, आज कच, देश के तेजी से विख्षिद होते खेत्रों में से, एक एहम खेत्र बन गया है, यहां की कनेक्टिविटी दिनों दिन बहतर हो रही है, इस सीमावर्ती इलाके में लगातार पलायन, और पहले तो जन संख्या क्या हिशाब देख लीजिए, माइनस ग्रोध होता था, और जगापे जन संख्या बढ़ती थी, यहां कम होती थी, यह लोग चले जाते थे, और ज़्यादातर सीमावर्ती इलाके से, लोग पलायन कर जाते थे, और उसके कारण सुरक्षा के लिए भी, मुश्किल पैदा होना बहुत स्वाभाविक था, अब जब पलायन रुका है, तो जो गाउं कभी खाली हो रहे थे, उनमें रहने के लिए लोग बापीस आते जा रहे हैं, इसका बहुत बड़ा प्रभाव, सकानात्वक प्रभाव राष्ट्रिय सुरक्षा पर भी पड़ा है, साथियों, जो कच्छ कभी विरान रहता था, वही कच्छ देश और दुनिया के परियाटकों का प्रमुकेंद्र बन रहा है, कोरोना ने जरूर मुश्किले खड़ी की है, लेकिन कच्छ का सफेद राण, कच्छ का रणोत्षव, पूरी दुनिया को आकर्शित करता है, एवरेज, आउस्टन चार से पांच लाग तुरिस्ट, रणोत्षव के दरान यहां आते हैं, सफेद रेगिस्तान, और निले आस्मान का आनन्द उठाते हैं, इस तरह के बड़े पैमाने पर, सांस्कृतिक कारकम, कच्छ के स्थानिय सामानों की, इतनी बड़े पैमाने पर भिक्री, यहां पारमपारी खानपान की लोग प्रियता, एक जमाने में कोई सोज भी नहीं सकता था, आज मुझे, कई मेरे पुराने जान पहचान वालों से, गप्पे गोश्टी करने का मोका मिल गया, तो ऐसे ही मुझे बता रहा है थे, बोले अब तो हमारे बच्चे अंग्री जी बोलना सिखे, मैंने का कैसे, बोले अब तो हम होमस्टे करते हैं, हमने घरों की रचना की है, तो होमस्टे के लिए लोग रहते हैं, तो हमारे बच्चे भी बोलते बोलते बहुत कुछ सीख गए है कच्छ ने पूरे देश को दिखाया है कि अपने संसाधनों पर अपने सामर्थ पर भरोसा करते हुए किस तरह आत्मंदिर भरता की तरह बढ़ा जा सकता मैं दुनिया के डेवलपमेंट एक्सपर्ट्स, यूनिवर्सिटीज, रिसर्चर्स इससे जुड़े लोगों से कहुँगा कि भूकम के बाद जिस तरह कच्छ का चौतरफ विकांच हुआ है मुझे लगता है कि के स्टड़ी है उसकी स्टड़ी की जैनी चाहिए, रिसर्च करना चाहिए और ये किस प्रकार से मोडल काम कर रहा है इतने बड़े भूकम हाथ से के दो दसक के अंदर अंदर इतना बड़ा सर्वांगिन विकांच हर शेत्र में है और वो भी जहां जादर अदर भूमी सिर्फ सिर्फ लेकिस्तान है ये अध्यन का विशे है सात्यों मैं हमेशा मानता हूँ कि इश्वर निम्झे मुझे पर कई कुपा रही है और इश्वर की कुपा का ही कारण होगा शायद कि मुझे भी उस भूकम के समय विशे शुप से कच के लोगों के सेवा करने का इश्वर ने आउसर दिया इसे सहियों की कहेंगे कि भूकम के अगले साल बाद जब राज्य में चुना हुए तो जिस दिन नतीजें आए वो तारिख भी 15 दिसंबर थी और आज 15 दिसंबर है कोई कलपना नहीं कर सकता था इतने बड़े भूकम के बाद यहाँ पर हमारी पार्टी को लोग आशिरवाद देंगी है बड़ी नकारत पर चर्चा चल रही थी लेकिन उस चुनाव में जब 15 दिसंबर को रिजल्ट आया तो देखा कच्छ ने जो प्यार बरसाया जो आशिरवाद दिये वो आज भी उसी परंपरा चल रही है आज भी देखिए आपके आशिरवाद वैसे साथियों आज 15 दिसंबर की तारिके साथ एक और संयोग जुड़ा हुआ है साथ कई लोगों के लिए जानकारी सुखद आस्चेरिया हुआ है देखिए हमारे पुर्वज भी कितनी लंबी सोच रखते थे कितने दूर का सोच थे आज कल कभी कभी नई पिड़ी की सोच वाले लोग पुराना सब निकम्मा है बिकार ऐसी बाते करते हैं न मैं एक गटना सुनाता हूँ आज से 118 साल पहले 118 साल कोई कब समय नहीं होता है आज से 118 साल पहले आजी के दिन 15 दिसंबर को ही 118 साल पहले 15 दिसंबर को एहमदाबाद में एक इंडरस्ट्रियल एक्जिविशन का उद्गार्ण किया गया था उस जमाने में और इस एक्जिविशन का मुख्य आकरशन क्या था उसका आकरशन था भानू ताप यंत्र भानू यान सूरिया याने 118 साल पहले आके हमारे एंटर्परिनर्स की सोच देखिए भानू ताप यंत्र याने सूरिय ताप यंत्र ये सबसे बड़े आकरशन का कानन था आने भानू ताप यंत्र याने सूरिय की गर्मी से चलने वाला यंत्र और एक तरह से वो सोलार कुकर की तरह उन्होंने विक्सित क्या था एक सो अठारा साल पहले आज एक सो अठारा साल बात आज 15 दिसंबर को ही सूरिय की गर्मी से चलने वाले इतने बड़े रिन्योबल एनर्जी पार्क का उद्गाटन होती आ गया है इस पार्क में सोलर के साथ साथ पवन उर्जा दोनों से करीब तीस हजार मेगावोट बिजली पैदा करने की शमता होगी इस रिन्योबल एनर्जी पार्क में करीब करीब देड़ लाग करोड रुपिय का निवेश होगा सोचिए रेगिस्तान की कितनी बड़ी भूमी का सदुप्योग होगा सीमा के साथ पवन चक्कियां लगने से सीमा सुरक्षित भी और अधिक बहतर होगी आम लोगों का बिजली का बील कम करने के लिए जिस लक्ष को लेकर के देश चल रहा है उसे भी मदद मिलेगी इस प्रोजेक्ट से किसानों और उद्योगों दोनों को बहुत बड़ा लाब होगा और सबसे बड़ी बात इससे प्रदूशन कम होगा हमारे परियावरण को भी लाब होगा इस रिन्योबल एनरजी पार्क में जो बिजली बनेगी वो प्रती वर्ष पांच करोड टर्न कार्बन डायोगसाइड पांच करोड टर्न कार्बन डायोट साइड एमिशन उसको रोकने में मदद करेगी और यह जो काम होने वारा है अगर उसको परियावरण के हिसाब पे देखना है तो यह काम करीब करीब 9 करोड पैड लगाने के बराबर होगा नव करोड पैड यह एनर्जी पार्क भारत में पर केपिटा कार्बन डायोगसाइड एमिशन को भी कम करने में बहुत बड़ा योगदान देगा इससे करीब एक लाख लोगों को रोजगार के नए आउसर भी प्लब दोंगे इसका बहुत बड़ा लाब कचके मेरे युवाओं को होगा साथियों एक समय था जब गुजरात के लोगों की मांग होती थी कि कम से कम रात में खाना खाते समय तो कुछ देर बिजली मिल जाएं यही मांग होती थी जब मैं नैना मुखमंद्री बना था जहां भी जाता था लोग यही मांग करते थी आज गुजरात देश के उन राज्यों में से एक है जहां शहर हो या गाउं 24 गंटे बिजली सुनिश्चित की जाती है आज जो 20 साल का नवजवान होगा उसे पता नहीं होगा कि पहले क्या हालत थी उसे तो अंदाज भी नहीं आएगा कि इतना बड़ा बडलाव आया है यह बडलाव गुजरात के लोगों के अठक प्रयासों से ही संभव हो पाया है अब तो किसानों के लिए किसान सुर्योदय योजना के तहट अलग से पूरा नेटवर्ग भी तैयार किया जा रहा है गुजरात देश का पहला राज्य है जिसने सौर उर्जा को ध्यान में रखते हुए नीतिया बनाई निर्णे लिए हमने नहरों तक पर सोलार पहना लगा दिये और जिसकी चर्चा विदेशों तक में हुई बुज्याद है जब गुजरात ने सोलर पावर को बढ़ावा देना शुरू किया तो ये भी बात आई थी कि इतनी महंगी बिजली का क्या करेंगे क्योंकि जब गुजरात ने इतना बड़ा कदम उठाया था तब सोलर पावर उससे जो बिजली थी वो सोला सत्रा रुपिय प्रती युनिट बिजली मिलने की बात थी एक युनिट सोला सत्रा लेकिन भविश्च की संभावनाओं को देखते विए गुजरात ने इस पर काम जानी रखा आज वही बिजली गुजरात ही नहीं पूरे देश में दो रुपिय तीन रुपिय प्रती युनिट बिक रही है गुजरात ने तब जो काम किया था उसके तब के अनुभव आज देश को दिशा दिखा रहे है आज भारत रिन्यूबल एनर्जी के उत्पादन के मामले में दुनिया की चौथी बड़ी ताकप है दुनिया की हर इंदुस्तानी को गर्व होगा दोस्तों बीते छे साल में हमारी सौर उर्जा उसकी हमारी शमता सोला गुना बढ़ गई है हाल में एक क्लीन एनर्जी इन्वेस्टमेंट रेंकिंग आई है इस क्लीन इन्वेस्टमेंट एनर्जी रेंकिंग जो है 104 देशों का मुल्याकन हुआ है और नतीजा ये निकला है कि दुनिया के 104 देशों में पहले तीन में भारत ने अपनी जगा बना ली है क्लाइमेट चेंज के खिलाब लड़ाई में अब भारत पूरी दुनिया को दिशा दिखा रहा है नेत्रुत्व कर रहा है साथियों 21 सदी के भारत के लिए जिस तरह एनर्जी सिकुरिटी जरूरी है उसी तरह बॉर्टर सिकुरिटी भी महत्वपूर्ण है और मेरा सुरू से कमिट्मेंट रहा है कि पानी की कमी की वज़े से न लोगों का विकास रुखना चाहिए और नहीं किसी खेत्र का विकास रुखना चाहिए पानी को लेकर भी गुजरात ने जो काम किया है वो आज देश के लिए दिशा दर्शक बना है एक समय था जब कच्छ में मान नर्वदा का पानी पहुँचाने की बात की जाती थी तो कुछ लोग मजाक उड़ाते थे वो यही कहते थे तो राजनीतिक बाते हैं होना वाला कुछ नहीं है कभी कभी लोग कहते थे छे सो साथ सो किलोमेटर दूर मान नर्वदा वहाँ से पानी यहां कैसे पहुँच सकता है यह कभी भी नहीं होगा आज कच्छ में नर्वदा का पानी भी पहुँच रहा है और मान नर्वदा का आशिरवाद भी मिल रहा है कच्छ का किसान हो या सरहत पर खड़ा जवान दोनों ही दोनों के लोगों के पानी की चिंता दूर हुई है यहां के लोगों की विशेश प्रसंसा करूँगा जिनोंने जल समुरक्षन को एक जन आंदोलन में बदल दिया गाउं गाउं में लोग आगे आए पानी समीतिया बनी महिलाओं ने भी मोर्चा संभाला चेक डेम्स बनाए पानी की टंकिया बनाई नहरे बनाने में मदद की मैं वो दिन कभी भूल नहीं सकता जम नर्वदा का पानी यहां पहुचा था और वो दिन मुझे बराबर याद लिए जिस दिन मा नर्वदा का पानी पहुचा शायद दुनिया में कहीं पर भी कच्छी होगा दुनिया में कच्छ के दूर सुदूर रहने वाला कोई कच्छी होगा जब नर्वदा मां यहां कच्छ की धर्ती पर पहुंची थी हर किसी की आंख में हर्ष के आंसू बेह रहे थी वो दिर से मैंने देखा थी पानी क्या है कि कच्छ के लोग जितना समझ सकते हैं शाहिद कोई समझ सकता है गुजरात में पानी के लिए जो विशेज ग्रीड बनाए गए नहरों का जाल भी जाया गया उसका लाप अब करोर लोगों को हो रहा है यहां के लोगों के प्रयास राश्ट्रिय तरपर जल जीवन मिशन का भी आधार बने है देश में हर घर में पाइप से पानी पहुंचाना का भ्यान तेज गती से चल दा हा है सिर्फ सवा साल के भीतर इस अभ्यान के तहट करीब करीब तीन करोर घरों तक पानी का पाइप पहुंचाया गया है यहां गुजरात में भी 80 प्रतिशत से अधिक गरों में नल से जल की सुवीदा पहुंच रही चुकी है मुझे पताया गया है कि अगले कुछ समय में ही गुजरात के हर जिले में पाइप से पानी की सुवीदा उपलब्द हो जाएगी भाईयों और भेनों पानी को घरों तक पहुंचाने के साथ साथ पानी के नए स्रोथ बनाना भी बहुत जरूरी है इसी लक्ष के साथ ही समंदर के खारे पानी को सुद्ध करके इस्तवाल करने की व्यापक योजना पर भी काम हो रहा है माडवी में तयार होने वाला डिसलिनेशन प्रांट नर्वदा ग्रीड साउनी नेटवर्ग और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट जैसे प्रयासों को और विस्तार देगा पानी सफाई का ये प्लांट जब तयार हो जाएगा तो इससे माडवी के अलावा मूंदरा, नखत्राना, लगपत और अबड़ासा के लाखों परिवारों को इसका लाभ होगा इस प्लांट से इन छेत्र के करीब करें आठ लाग लोगों को रोज टोटल मिला करके दस करोल लीटर साफ पानी की सप्लाई हो सकेगी एक और एक और लाभ ये होगा कि सेंक्रों किलोमेटर दूर से यहां आ रहां दरुदा का पानी उसका भी हम जादा अच्छा सदुप्योग कर पाएंगे ये पानी कच्छ के अन्य तालू का जैसे रापवर, भचाव, गांधिदाम और अंजार को सुचारू रुप से मिल सकेगा साथियों कच्छ के अलावा दहेच, दुवारिका, गोगा, भावनगर, गीर सोमनाक वहां पर भी ऐसे प्रोजेट आने वाले में शुरू होने जा रहे हैं मुझे विश्वात है कि समंदर किनारे बसे दूसरे राज्यों को भी मांडवी का ये प्लांट नई प्रेना देगा, उन्हें प्रोजशाहित करेगा भाई और भेनों, समय और जरुत के साथ बढ़लाव करना, यही कच्छ की गुजरात की तांकत है आज गुजरात के किसान, यहां के पशुपालक, यहां के हमारे मच्छुवारे साथी, पहले से कहीं बहतर सिती में इसका एक कारण ये भी है, कि यहां खेती की परंप्रा को आदुनिक्ता से जोड़ा गया फसलों की विविदता पर फोकस किया गया, कच्छ सहीत, गुजरात में किसान, जादा डिमांड और जादा कीमत वाली फसले उसकी तरह मुड़ गए, और आज उसमें आगे बढ़ रहे हैं अब यहीं हमारे कच्छ में से देखिए, यहां के खेत उत्पादन विदेशों में एक्सपोर्ट हो, क्या किसीने कभी सोचा था, अज हो रहे हैं यहां खजूर, यहां कमलम, ड्रैगन फ्रूट, उस उत्पादों को घेती जादा होने लगी है सिर्फ देड दसक में, गुजरात में क्रशी उत्पादन में, देड गुणा से जादा बड़ोतरी दर्ज की गई है भाई और बहनों, गुजरात में क्रशी सेक्टर मजबूत होने का, एक और बड़ा कारण यह रहा है कि हाँ बांकी उद्योगों की तरह ही, खेती से जुड़े व्यापार में भी, सरकार टांगनी अड़ाती है दखल बखल नहीं करती है, सरकार अपनी दखल बहुत सिमित रखती है, खुलत छोड़ दिया है आज हम देखते हैं कि डेरी और फिसरीज इससे जुड़े दो सेक्टर ऐसे हैं, जो देश में सबसे तेजी से विकास हो रहा है बहुत कम लोगों ने इसका स्टड़ी किया है, बहुत कम लोग इसको लिखते हैं गुजरात में भी दूद आधारित उद्योगों का व्यापक प्रसार इसलिए हुआ, क्योंकि इसमें सरकार की तरफ से पाबंदिया कम से कम रही सरकार जरूरी सहुलियत देती हैं, बाकी का काम या तो कोपरेटिव सेक्टर वाले करते हैं, या तो हमारे किसान भाई बहन करते हैं अब आज अंजार की सरहत देरी भी इसका एक उत्तम उदान है, मुझे आद है, जब मैं कच्छ में डेरी होनी चेज़ बात को लेकर करके शुरू में बात करता था तो जिस से मिलू सब निराशा की बात करते हैं, सब करते हैं, आज आज पहुँच गया है, इस देरी ने कच्छ के पशुपालों को का जीवन बदलने में बड़ी भूमी का निभाई है कुछ साल पहले तक कच्छ से और वो भी बहुत कम माता में, दूद को प्रोसेसिंग के लिए गांदी नगर की डेरी में लाया जाता था लेकिन आप वही प्रोसेसिंग अंजार के डेरी प्लांट में हो रही है इससे हर दिन ट्रांस्पोर्टेशन में ही किसानों के लाखो रुपिय बच रहे हैं अब सरहर डेरी के आटोमेटिक प्लांट की छमता और बढ़ने जा रही है आने वाले दिनों में यहां का डेरी प्लांट हर दिन दो लाख लिटर जानदा दूद की प्रोसेसिंग करेगा इसका आसपास के जीलों के पशुपालकों को बहुत लाब होगा यही नहीं नए प्लांट में दही, बटर मिल्क, लट्सी, मकान, खोवा जैसे अनेक मिल्क प्रोडक्स में बेल्यू एडिशन भी संबव हो पाएगा साथियों डेरी सेक्टर में जीन पशुपालकों को लाब हो रहा है उसमें से जानदातर छोटे किसानी है किसी के पास तीन पसुई है, चार पसुई है, किसी के पास पाँच, किसी के पास साथ और ऐसा करीब करीब पूरे देश में ही है यहां कच्की बन्नी भैस यह हमारी बन्नी भैस तो दुनिया में अपना नाम कमा रही है कच्छ में तापमान चाहे 45 डिगरी हो या फिर तापमान सुन्य से नीचे हो बन्नी भैस आराम से सब कुछ सहती है और बाद मौश से रहती है इसे पानी भी कम चाहिए और चारे के लिए वो दूर दूर तक चल करके जाने में बन्नी की भैस को कोई दिकप नहीं होती एक दिन में ये भैस और सतन करीब करीब 15 लिटर दूर देती है और इसे सालाना कमाई 2 से 3 लाख रुपे तक की होती है मुझे बताया गया है कि अभी हाल में ही एक बन्नी भैस 5 लाख रुपे से भी जादा में भी की है देश के और लोग सुनते होंगा उनको आस्टे रहोगा बन्नी की भैस 5 लाख रुपे यानि जितने में दो छोटी कार खरीदें इतने में बन्नी की एक भैस बिलती है साथियों साल 2010 में बन्नी भैस को राश्ट्रिय माननेता भी मिली थी आजाती के बाद भैस की ये पहली ब्रीड थी जिसे राश्ट्रिय स्तर पर इस तरह की माननेता मिली साथियों बन्नी भैस के दूद का कारोबार और उसके लिए बनी वेवस्ता यहां कश में बहुत सफल रही है देश में बागी जगह पर भी दूद उत्पादक और दूद का वेवसाय करने वाला प्राइवेट और कोपरेटिव सेक्टर दोनों एक दुसरे से जुड़े हैं और एक बहतरिन सप्लाई चेन उनने खड़ी की है इसी तरह फल सब्जी से जुड़े वेवसाय में भी जादातार बाजारों पर सरकारों का सीधा दखल नहीं है साथ क्यों यह उदान मैं विस्तार से इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आजकल दिल्ली के आसपास किसानों को ब्रमित करने की बड़ी साजिस चल रही है उन्हें डराया जा रहा है कि नए कृसी सुधारों के बाद किसानों की जमीन पर दूसरे कबजा कर लेंगे भाईयों भेहनों मैं आप से जानता हूं क्या कोई डेरी वाला आप से दूज लेना का कॉंट्रेक करता है तो आपकी गाईब्यंस ले जाता है क्या कोई फल सब्जी खरने का उद्यम करता है तो क्या आपकी जमीन ले जाता है क्या आपके प्रपर्टी उठा के ले जाता है क्या साथियों हमारे देश में डेरी उद्योग का योगदान क्रशी आर्थे ववस्ता के कुल मुल्य में 25 प्रतिसत से भी ज़्यादा है ये योगदान करीब करीब 8 लाग करोड रुपिय होता है दूद उत्पादन का कुल मुल्य अनाज और दाल के कुल मुल्य से भी ज़्यादा होता है इस विवस्ता में पशू पालकों को आज़ादी मिली हुई है आज देश पूछ रहा है कि ऐसी ही आज़ादी अनाज और दाल पैदा करने वाले छोटे और सिमान किसानों को क्यों नहीं मिलनी चाहिए साथ क्यों हाल में हुए कुरुशी सुधारों की मांग बर्सों से की जा रहे थी अनेक किसान संगठन भी पहले ही मांग करते थे कि अनाज को कहीं पर भी बेचने का विकल्ब दिया जाए आज जो लोग भी पक्षमे वैट कर किसानों को ब्रमित कर रहे हैं वो भी अपनी सरकार के सबाएं इन कुरुशी सुधारों के समर्धन में थे लेकिन अपनी सरकार के रहते वो निरने नहीं ले पाएं किसानों को जुठे दिला से देते रहे आज जब देश ने यह एतियासे कदम उठा लिया तो यही लोग किसानों को ब्रमित करने में जुठ गए हैं मैं अपने किसान भाई बहनों से फिर एक बार कह रहा हूं बार बार दोहराता हूं कि उनकी हर संका के समाधान के लिए सरकार 24 सो घंटे तयार है किसानों का हित पहले दिन से हमारी सरकार की सरवोच्च प्रात्विक तममस एक रहा है खेती पर किसानों का खर्च कम हो उन्हें नए नए विकल्प मिले उनकी आए वड़े किसानों की मुश्किले कम हो इसके लिए हमने निरंतर काम किया है मुझे विश्वास है हमारी सरकार की इमानदार नियत हमारी सरकार की इमानदार प्रयास और जिसको करीब करीब पुरी देश ने आशिरवाद दिये है देश के हर कौने के किसानों ने आशिरवाद दिये है मुझे विश्वास है कि किसानों के आशिरवाद की ये ताकत देश भर के किसानों के आशिरवाद की ताकत जो ब्रह्म फ्यलाने वाले लोग है जो राजरीती करने पर तुले हुए लोग है जो किसानों के कंदे पर बंद्लू के फोड़ रहे हैं देश के सारे जांगरू किसान उनको भी परास करके रहेंगे भाईयो मैंनो इसी के साथ मैं फिर एक बार कच्छ को अनेक अनेक बधाई देता हूँ अभी कुछ देर मैं जब मैं यहां आया हूँ तो रणोत्सव क्या प्रति मेरा आकर्शन तो रहता ही है कच्की विरासवत यहां के संसुरूत को नमन कर रहे है एक और कारकम रणोत्सव का भी हिस्सा लूँगा फिर से एक बार खुड़ा उस पल को जीने का प्रयास करूँगा कच्के विश्व प्रतिद वाइट डेजर की आदे भी आपने साथ फिर एक बार आज दिल्ली ले चांते तल जाओंगा कच्च विकास की नई उचाईया छुता रहे मेरी हमेशा यही कामना रहेगी मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत बगदाई देता हूं बहुत बहुत सुप्राम नई देता हूं बहुत बहुत आबार बहुत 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 धन्यवाद माननी अप्राइब